Urdu Safha को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए।
ऐसी कोई बात नहीं। मैं तुम्हें बता रहा था कि तुम रात यहाँ गुजारो। यहाँ रात को काफ़ी सर्दी हो जाती है और तुम्हारा लिबास इस सर्दी के लिए मुनासिब नहीं है। अलबत्ता यहाँ लिहाफ मौजूद हैं। साफ सुथरे लिहाफ हैं, इसलिए तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। सुबह तुम यहाँ से रवाना हो सकते हो और ये सुन लो कि ठीक बारह बजे राज काला का जाप मुकम्मल हो जाएगा और फिर वो इंसानी बच्चे का खून पीकर परिकाला को अपने ताबे कर लेगा। और दूसरी बात ये सुन लो कि जिस गार में राज काला बैठा जाप कर रहा था, उसका दहाना इसने इस अंदाज में बंद कर दिया है कि तुम उस पर एटम बम भी मारो तो वो खिल नहीं सकेगा। और बज़ाहिर इस गार में दाखिल होने का और कोई रास्ता नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर रास्ता बनाया जा सकता है। और किसी और रास्ते से गार में जाते हुए कोई तुम्हारा रास्ता न रोक सकेगा। और इस वक्त कोई ताकत भी राज काला के साथ मौजूद नहीं होगी क्योंकि गार के दहाने की बंदिश इस अंदाज में की गई है कि ताकतों का दाखिला भी बंद हो गया है। मुबारक अहमद ने कहा, दहाना किस चीज़ से बंद किया गया है? किसी चट्टान से या किसी और चीज़ है से? इमरान ने पूछा, ताकतों की बनाई हुई खुसूसी चट्टान है। मुबारक अहमद ने जवाब देते हुए कहा, तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि गार कहाँ है? ये इमरान ने कदरे ताज्जुब भरे लहजे में कहा। इसे तलाश करना तुम्हारा काम है और इस इंसानी बच्चे को अगर बचाने में तुम कामयाब हो गए तो उसे भी साथ ले आना। करीब ही एक कबीले में उसके माँ बाप मौजूद हैं। मुबारक अहमद ने कहा, ठीक है, अब दुआ ज़रूर कर दें। इमरान ने कहा, तुम नेक मकसद के लिए खुल्क खुदा की शैतान से तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहे हो। अल्लाह ताला यकीनन तुम पर मेहरबान होगा। अब तुम सो जाओ, तुमने सुबह उठना है। मुबारक अहमद ने कहा तो इमरान को यूं महसूस हुआ जैसे मुबारक अहमद ने उन्हें सोने की बजाय उनके दिमाग को सोने का हुक्म दिया हो और उनके जहनों पर बेइख्तियार गुनूदगी छाने लग गई। तो इमरान के कहने पर सफदर और कैप्टन शकील ने एक तरफ पड़े हुए लिहाफ उठाए और उन्हें अपने ऊपर डाल लिया। इसके बाद उनके जहन यकलख्त नींद में डूबते चले गए। कुंटू पहाड़ी की चोटी पर मौजूद गार में राज काला अपने मखसूस लिबास में ज़मीन पर अलती पालती मारे बैठा हुआ था। इसे मालूम था कि इसका प्रिकाला को अपने जेर करने का जाप अब आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका था। इस दौरान वो बिक्री के 110 मासूम बच्चों का ताज़े खून पी चुका था और अब आखिरी मरहले में इसे एक इंसानी बच्चे का खून पीना था। इसके बाद बुरी काला जैसी ज़बरदस्त शैतानी कुव्वत हमेशा के लिए इसके ताबे हो जाती और फिर न सिर्फ काले जादू पर मंडलाने वाला ख़तरा दूर हो जाता, बल्कि वो उन पाकिशाइयों को भी जिन्होंने इसके चार नायब हलाक कर दिए थे और जो उसे हलाक करने के लिए इस गार की तरफ बड़े चले आ रहे थे, हलाक करा सकता था। अचानक इसे ख्याल आया कि ऐसा ना हो कि इसका हिसाब किताब गलत हो जाए और ये लोग जाप मुकम्मल होने से पहले गार में दाखिल होकर उसे हलाक कर दें या परिकाला के जाप में मुदाखलत करके इसकी सारी मेहनत ज़ाय कर दें।
इसलिए इसने सोचा कि वो गार के दहाने को इस अंदाज में बंद कर दे कि वो लोग किसी सूरत पहचान ही ना सकें कि यहाँ कोई गार है। उसने मोही मुँह में कुछ पढ़कर ज़ोर से अपना बायां हाथ ज़मीन पर मारा तो दहाने से एक जवान औरत अंदर दाखिल हुई। उसने जिस्म पर गहरे सिया रंग के बालों से बना हुआ लिबास पहना हुआ था। इसकी आंखें गहरे सुर्ख रंग की थीं। जिस्मानी तौर पर वो खासी लहीम शहीम औरत थी। रंगत तवे से भी ज़्यादा सिया थी। आओ आओ काली सुंदरता आओ। राज काला ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, तुम खतरे में हो महाराज, शदीद खतरे में हो। आने वाली औरत ने भारी आवाज़ में चीखते हुए अंदाज में कहा, मुझे मालूम है, मुझे यानी राज काला को तुम बता रही हो। बैठो, मैं तुम्हें पसंद करता हूं इसलिए मुआफ़ कर रहा हूं, वरना अब तक तुम अपनी तमाम ताकतों समेत फना कर दी जाती। राज काला ने बड़े तंजिया लहजे में कहा, क्षमा चाहती हूं महाराज, लेकिन ये बात मैंने तुम्हारे फ़ायदे के लिए की थी। काली सुंदरता ने राज काला के सामने दोजानू होकर बैठते हुए कहा, मुझे मालूम है, इसलिए तो मैंने तुम्हें फना नहीं किया। तुम्हें मालूम है कि मैंने तुम्हें क्यों बुलाया है? राज काला ने कहा, नहीं महाराज। काली सुंदरता ने मुख्तसर अंदाज में जवाब देते हुए कहा, तुम्हें मालूम नहीं है कि काले जादू पर किस कदर खौफनाक खतरात पड़ चुके हैं। पाकिशिया में काले जादू का मरकजी आदमी कालू कारीगर हलाक कर दिया गया है। इसी तरह यहाँ काफिरिस्तान में मेरे सबसे ताकतवर चार नायब भी हलाक कर दिए गए हैं और कालोग ने मुझे बताया है कि तीन पाकिशियाई जो रोशनी के लोग हैं कुंटू पहाड़ी के इस गार में आने और मुझ पर हमला करने के लिए चल पड़े हैं। और ये भी तुम्हें मालूम नहीं है कि मैं यहाँ प्रिकाला का जाप कर रहा हूँ और ये जाप आज मुकम्मल हो जाएगा, आज दोपहर बारह बजे। इसके बाद काले जादू पर मंडलाने वाला ख़तरा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। काला जादू इस कदर ताकतवर हो जाएगा कि फिर वो ऐसे रोशनी वाले लोगों का खुद खात्मा कर सकेगा। राज काला ने मुसलसल बोलते हुए कहा, मुझे भी कालोग ने यह सब बताया था महाराज, लेकिन मेरे लिए क्या हुक्म है महाराज? मुझे तुम्हारे हुक्म की तामील करके सुकून मिलता है। काली सुंदरता ने कहा, हाँ, ऐसा होना भी चाहिए। सुनो, मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि उन्हें इस दहाने का इल्म ना हो सके और अगर हो भी जाए तो वो इसे किसी सूरत भी बम वगैरह से तोड़ ना सके। राज काला ने कहा, हुक्म की तामील होगी महाराज, लेकिन जब तुम जाप मुकम्मल कर लोगे तो फिर तुम खुद बाहर कैसे जाओगे, क्योंकि ये दहाना बंद करने के बाद दोबारा किसी सूरत खुल ही ना सकेगा। प्रिकाला की कुव्वत भी उनको खोल नहीं सकेगी। काली सुंदरता ने जवाब देते हुए कहा, तुम प्रिकाला की कुव्वत को क्या समझती हो? वो एक लम्हे में इस पूरी पहाड़ी को उलट कर रख दे। तुम फिक्र मत करो, बस मैं ये चाहता हूँ कि मेरे जाप के आखिरी मरहले में कोई इंसान इस गार में दाखिल ना हो सके। राज काला ने कहा, यही बात तो मैं कह रही हूँ महाराज। दहाना बंद हो जाने के बाद ताकतों को अंदर आने या बाहर जाने से कोई रोक ना सकेगा, लेकिन कोई इंसान अंदर ना आ सकेगा और ना ही अंदर से बाहर जा सकेगा। काली सुंदरता ने कहा, तुम कहना क्या चाहती हो? सही से बात करो। राज काला ने इस बार कदरे गुसीले लहजे में कहा, महाराज, जाप मुकम्मल करने पर तुम्हें एक इंसानी बच्चे की गर्दन काट कर उसका खून पीना होगा। मैं ठीक कह रही हूं ना? काली सुंदरता ने कहा। हाँ तो फिर? राज काला ने चौंक कर कहा, दहाना बंद होने के बाद इंसानी बच्चा किस रास्ते से अंदर आएगा, और अगर तुमने इंसानी बच्चे का खून ना पिया तो तुम्हारा जाप मुकम्मल ना हो सकेगा, और अगर जाप मुकम्मल ना हुआ तो फिर तुम खुद महाराज हो। तुम्हें मालूम है कि क्या हो सकता है। काली सुंदरता ने कहा तो राज काला बेइख्तियार उछल पड़ा। वो, मुझे तो इस बात का ख्याल ही ना रहा था। तुमने ये बात याद दिलाकर मुझ पर एहसान किया है काली सुंदरता। वाकई अगर दहाना बंद हो जाता और ऐन मौके पर इंसानी बच्चा ना लाया जा सकता तो फिर क्या होता? बहुत बुरा होता। तुम्हें इसका इनाम दिया जाएगा काली सुंदरता। बोलो, क्या इनाम चाहती हो? राज काला ने बड़े शाहाना लहजे में कहा, मुझे अपना नायब बना लो और एक हजार छोटी काली ताकतों की भेंट दे दो। काली सुंदरता ने कहा, मंजूर है। इस जाप के मुकम्मल होने के बाद परिकाला मेरा नायब अव्वल होगा, जबकि तुम काली सुंदरता मेरी नायब दोम होगी और जाकर अपनी मर्जी से एक हजार काली ताकतों की भेंट ले लो। राज काला ने कहा तो काली सुंदरता ने दोनों हाथ जोड़कर उसको प्रणाम किया और फिर उठकर तेजी से दौड़ती हुई दहाने से बाहर निकल गई। राज काला को मालूम था कि अब वो एक हजार काली ताकतों की भेंट लेकर ही वापस लौटेगी। उसने एक बार फिर मोही मुंह में कुछ पड़ा और अपना बायां हाथ एक बार फिर जोर से जमीन पर मारा तो दहाने से एक मकामी अंदर दाखिल हुआ। महाराज की जय, माधु हाजिर है। आने वाले ने करीब आकर दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए कहा, माधु, हमारे जाप के लिए एक इंसानी बच्चा भेंट के लिए चाहिए, अभी और उसी वक्त। राज काला ने कहा, अभी लीजिए महाराज। माधु ने एक बार फिर दोनों हाथ जोड़ते हुए कहा, तुम्हें शराइत तो मालूम है। माँ बाप का इकलौता बच्चा हो, आठ माह से ज्यादा उम्र का ना हो और पूरी तरह सेहतमंद हो। राज काला ने खुद ही शराइत बताते हुए कहा, मुझे मालूम है महाराज, मैंने पहले ही एक बच्चा तलाश कर रखा है, सिर्फ आपके हुक्म की देर थी, मैं अभी लाता हूं। माधु ने कहा, सुनो, इस बच्चे पर नींद तारी कर देना ताकि हमारे जाप में इसके रोने से मुदाखलत ना हो। राज काला ने कहा, ऐसा ही होगा, लेकिन महाराज, आपका जिस वक्त जाप मुकम्मल होगा उस वक्त उसे रोना चाहिए ताकि भेंट लेते वक्त उसका खून पूरी तरह जोश में हो। माधु ने कहा, वो हाँ।
ठीक है, हमारा जाप बारह बजे मुकम्मल हो जाएगा। तुम बच्चे पर ऐसी नींद तारी करना कि जाप मुकम्मल होने से चंद मिनट पहले नींद ख़त्म हो जाए और वो रोना शुरू कर देता कि इसकी कट्टी हुई गर्दन से खून फवारे की तरह उबल पड़े। राज काला ने चटखारा लेते हुए कहा, हुक्म की तामील होगी महाराज, मैं अभी ले आता हूँ। माधु ने कहा और मुड़कर तेज़ी से दहाने की तरफ बढ़ गया और फिर चंद लम्हों तक गायब रहने के बाद जब वो वापस आया तो उसने दोनों हाथों पर एक मासूम इंसानी बच्चा उठाया हुआ था। बच्चा बेलिबास था और गहरी और पुरसुकून नींद सोया हुआ था। बच्चा देखने में खासा सेहतमंद दिखाई देता था। उसे मेरे सामने यहाँ लिटा दो, राज काला ने कहा तो माधु ने इसे राज काला के सामने ज़मीन पर लिटा दिया। किस कबीले का है? राज काला ने पूछा। विष्णु कबीले का महाराज, यहाँ से करीब ही यह कबीला रहता है, माधु ने जवाब दिया। इस पर नींद कब तक तारी रहेगी? राज काला ने पूछा। एन दोपहर से दो तीन मिनट पहले तक। फिर यह खूब रोने लगेगा और जब आप उसकी भींट देंगे तो इस वक्त उसका खून उबलने लगेगा। इसके बाद राज काला ने माधु को वापस चले जाने का हुक्म दिया। माधु के जाते ही राज काला ने एक बार फिर काली सुंदरता को आने का हुक्म दिया। अब जाओ और दहाना बंद कर दो, जाओ, राज काला ने तेज लहजे में कहा। जो आ गया महाराज, काली सुंदरता ने कहा और वापस दहाने की तरफ मुड़ गई और फिर वो जैसे ही दहाने से बाहर गई यकलख्त गार में अंधेरा सा फैल गया। दहाना बंद हो गया था और इस अंदाज में बंद हुआ था कि बाहर तो बाहर अंदर से यूं महसूस हो रहा था कि जैसे शुरू से आखिर तक एक ही चट्टान हो जिसमें किसी किस्म का कोई रखना ही ना हो। राज काला ने इत्मीनान का तवील सांस लिया क्योंकि अब कोई इंसान किसी भी सूरत में अंदर दाखिल ना हो सकता था। उसने मोही मुंह में कुछ पढ़कर चुटकी बजाई तो गार की दीवार के साथ लटकी हुई एक मशल जल उठी और गार में तेज़ रोशनी फैल गई। जाप शुरू किया जाए, राज काला ने खुद कलामी के अंदाज में कहा और एक बार फिर दोनों हाथ ज़मीन पर मारकर उसने कुछ पढ़ना शुरू कर दिया। वो मुसलसल पढ़ रहा था और फिर तकरीबन हर घंटे बाद दोनों हाथ साइडों पर ज़मीन पर ज़ोर से मारता और एक बार फिर पढ़ना शुरू कर देता। इसकी नज़रें सामने दीवार पर लगी हुई थीं जहां एक दायरा सा नज़र आ रहा था और इस दायरे में बाकायदा घड़ी नज़र आ रही थी और जैसे जैसे बारह बजने का वक्त करीब आ रहा था वैसे वैसे राज काला के जाप में भी जोश भरता जा रहा था। इसकी कई दिनों की सख्त तरीन मेहनत बराबर होने वाली थी और फिर बारह बजने से तकरीबन पाँच मिनट पहले सामने पड़ा गहरी नींद में डूबा हुआ बच्चा न सिर्फ जाग उठा बल्कि इसने इस तरह हाथ पीर मारने और रोना शुरू कर दिया जैसे इसे शिद्दत से भूख लगी हो और वो अपनी माँ से दूध तलब कर रहा हो। लेकिन जाहिर है राज काला ने इसे दूध पिलाने के लिए तो यहाँ नहीं मंगवाया था, इसलिए जैसे जैसे बच्चे के रोने की आवाज़ तेज़ होती जा रही थी राज काला के चेहरे पर मसरत और कामयाबी के तासुरात उभरते चले जा रहे थे।
और फिर बारह बजने से एक मिनट पहले इसने अपना दायां हाथ फ़िज़ा में उठाया और लहराया तो उसके हाथ में एक सिया रंग का तेज़ धार खंजर आ गया और उसके साथ ही इसने ऊंची आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दिया। इसकी नज़रें दीवार पर नज़र आने वाली घड़ी पर जिमी हुई थीं और हाथ में खंजर था जिसे इसने इस अंदाज में पकड़ा हुआ था कि खंजर का रुख गार की छत की तरफ था और फिर ठीक बारह बजते ही इसने यकलख्त मसर्रत भरा नारा लगाया और उसके साथ ही इसका खंजर वाला हाथ हरकत में आया, लेकिन इससे पहले कि खंजर सामने पड़े और ऊंची आवाज़ में बुरी तरह रोते हुए बच्चे की गर्दन तक पहुंचता एक धमाका हुआ और उसके साथ ही राज काला के मुंह से बेइख्तियार चीख निकल गई। खंजर इसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरा था और कई टुकड़ों में तकसीम हो गया था। राज काला अपने हाथ को इस तरह झटक रहा था जैसे इसके हाथ पर काफ़ी गहरी ज़रब लगी हो। ये ये क्या हुआ है? ये क्या हुआ है? राज काला गिबरी हुए लहजे में कहा, लेकिन गार खाली था। दहाना भी बदस्तूर बंद था और सामने पड़े हुए बच्चे के रोने की आवाज़ गार में गूंज रही थी। मेरा जाप, प्रिकाला प्रिकाला। यकलख्त एक ख्याल के आते ही राज काला चीख कर उसकी तरफ मुड़ा जहां खंजर का एक बड़ा टुकड़ा पड़ा हुआ था और फिर इसने इस टुकड़े को उठाया और तेज़ी से बच्चे की तरफ मुड़ा। अब वो हर मुमकिन तेज़ी से बच्चे का गला काटना चाहता था। उसका चेहरा खासा भयानक नज़र आ रहा था, जैसे वो इंसान की बजाय कोई बदरू हो, लेकिन इससे पहले कि खंजर का टुकड़ा रोते हुए इंसानी बच्चे के हल्क तक पहुंचता एक बार फिर खौफनाक धमाका हुआ और खंजर का वही टुकड़ा कई टुकड़ों में तब्दील होकर गार में बखर गया और उसके साथ ही राज काला ने एक ज़ोरदार चीख मारी और वो किसी वहशी की तरह सामने पड़े रोते हुए बच्चे पर इस तरह झपटा जैसे अपने दांतों से इसका गला काट कर इसका खून पी जाएगा और गार में बज़ाहिर इसे रोकने वाला कोई ना था। इमरान की आंख जब खुली तो वो बेइख्तियार उछल कर उठ बैठा। इसके चेहरे पर शदीद हैरत के तासुरात नुमायां हो गए थे, क्योंकि जिस गार में वो लिहाफ ओढ़े हुए थे वो मौजूद तो इस गार में थे, लेकिन ना वहाँ मुबारक अहमद थे और ना ही उनका सामान, हत्ता कि उनके ऊपर पड़े हुए लिहाफ भी गायब थे। और फिर इससे पहले कि वो कुछ समझता सफदर और कैप्टन शकील भी आंखें मसलते हुए उठकर बैठ गए और फिर माहौल को देखकर उनके चेहरों पर भी शदीद हैरत के तासुरात उभर पड़े। वो मुबारक अहमद साहिब और उनका सामान, हमारे लिहाफ, ये सब क्या हुआ? सफदर ने हैरत भरे लहजे में कहा। वो अपना काम सरंजाम देकर चले गए, इमरान ने उठते हुए कहा और फिर वो गार के दहाने पर गया। इसे थोड़े फासले पर एक छोटा सा चश्मा बहता हुआ नजर आ रहा था। फजर की नमाज का वक्त हो गया है और यहाँ चश्मा भी है। आओ पहले वज़ू करके नमाज पढ़ लें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें कि वो हमें अपनी रहमत से कामयाबी अता फरमाए, इमरान ने कहा। तो सफदर और कैप्टन शकील भी उठ खड़े हुए और फिर उन तीनों ने चश्मे के सामने बैठकर वज़ू किया और फिर बाहर ही एक मुसत्ता जगह पर कैप्टन शकील ने अजान दी और फिर सफदर की इक्तिदा में इमरान और कैप्टन शकील ने बाजमात नमाज अदा की और फिर सफदर ने खुसूसन अपने इस मिशन की कामयाबी के लिए बड़े खुलूस से दुआ मांगी। अब चलते हैं, हमने बारह बजे से पहले इस गार तक पहुंचना है, इमरान ने ऊपर देखते हुए कहा। लेकिन इमरान साहिब, ये पहाड़ी तो शायद नाकाबिल उबूर नज़र आती है, कोई रास्ता ही नहीं है।
सफदर ने कहा, मुबारक अहमद ने कहा था कि एक रास्ता मौजूद है तो यकीनन मौजूद होगा। इमरान ने कहा तो सफदर और कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिला दिए। लेकिन दो तीन घंटों तक मुसलसल इस पहाड़ी के चारों तरफ चक्कर लगाने के बावजूद वो कोई ऐसा रास्ता तलाश न कर सके जिसके ज़रिए वो इस सलेट की तरह साफ पहाड़ी की चोटी तक पहुंच सकते। हमें को पैमाई का सामान साथ रखना चाहिए था। सफदर ने कहा, हमारे जहन में ऐसी पहाड़ी का तसव्वुर भी मौजूद न था। मुझे तो यूँ लगता है जैसे ये सारी पहाड़ी इंसानी हाथों ने खुसूसन इस अंदाज में बनाई है कि कोई उसकी चोटी तक किसी तरह पहुंच ही ना सके और अब बहरहाल सामान लाने का वक्त नहीं है। इमरान ने कहा, इमरान साहिब, मेरा ख्याल है कि हम नाक के सामने की चीज़ नज़रअंदाज कर रहे हैं। अचानक कैप्टन शकील ने कहा, क्या मतलब? इमरान ने पूछा। हो सकता है इस गार के अंदर से कोई रास्ता जाता हो और इसीलिए मुबारक अहमद ने इस गार में रिहाइश रखी हो। कैप्टन शकील ने कहा तो इमरान और सफदर दोनों बेइख्तियार चौंक पड़े। वो हाँ, तुम्हारी बात दुरुस्त है, हमने वाकई नाक के सामने देखने की कोशिश ही नहीं की। आओ, इमरान ने कहा और एक बार फिर वो इस गार के दहाने की तरफ बढ़ गए और फिर गार में दाखिल होकर जब उन्होंने इस गार को अच्छी तरह चेक किया तो गार की अकबी साइड में एक तंग सा रास्ता वाकई ऊपर को जाता दिखाई दे रहा था, लेकिन यह रास्ता कुदरती था, इंसानी हाथों का बना हुआ नहीं था, इसलिए खासा दुश्वार गुजार था, लेकिन बहरहाल ऊपर पहुंचने की उम्मीद लग गई थी। इन तीनों ने अपने सफ़र का आगाज़ कर दिया और फिर इस रास्ते का इख्तिताम तकरीबन पहाड़ी के वस्त में हो गया और एक बड़े से दहाने से वो पहाड़ की अकबी तरफ पहुंच गए। लेकिन अब आगे जाने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था कि अचानक इमरान ने थोड़ा सा ऊपर एक उकाब को एक बड़े सुराख से निकलकर फ़िज़ा में परवाज़ करते देखा तो उसकी नज़रें इस सुराख पर टुक गईं। ये सुराख उनकी पेनच में था। इमरान ने अपने कदम जमाए और फिर चंद लम्हों बाद वो इस दहाने में दाखिल होने में कामयाब हो गया और फिर ये देखकर उसके चेहरे पर मसर्रत के तासुरात उभर आए कि वहाँ से एक बार फिर ऊपर जाने वाला रास्ता मौजूद था। और फिर इमरान ने सफदर और कैप्टन शकील को भी कॉल कर लिया और एक बार फिर वो इस अंदरूनी दुश्वार गुजार रास्ते से ऊपर चढ़ते चले गए। अगर ये उकाब इस दहाने से ना निकलता तो मेरी नज़र इस पर ना पड़ती। वाकई जब अल्लाह ताला मदद करता है तो मुश्किलें आसान हो जाती हैं। इमरान ने कहा तो सफदर और कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिला दिए। इमरान साहिब, बारह बजने वाले हैं और मुबारक अहमद ने कहा था कि बारह बजे वो राज काला इंसानी बच्चे का खून पीना शुरू कर देगा। सफदर ने कहा, हाँ, अभी कुछ मिनट बाकी हैं, अल्लाह ताला रहम करेगा, इमरान ने जवाब दिया और एक बार फिर वो ये देखकर हैरान रह गया कि रास्ता एक बार फिर पहले की तरह पहाड़ी की अकबी तरफ निकलकर ख़त्म हो गया।
इमरान ने इस दहाने से निकलकर बाहर देखा तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि वो अब पहाड़ की चोटी तक पहुँच गए थे, लेकिन आगे जाने का कोई रास्ता ना था। इसलिए इसे अपने सर पर उकाब की मखसूस चीख सुनाई दी तो उसने सर ऊपर उठाया। इसने देखा कि फ़िज़ा में उड़ते हुए उकाब ने पर इकट्ठे किए और फिर शाई की तेज़ आवाज़ के साथ वो इमरान के सर से कुछ ऊपर पहुँचा और फिर पर खोल कर वो थोड़ा सा उड़ा और फिर मुड़कर वो इस सुराख में गायब हो गया। और अभी इमरान इस जगह को गौर से देख ही रहा था कि उकाब इस दहाने से बाहर निकला और फ़िज़ा में उड़ता चला गया। आओ, शायद ये उकाब हमारी रहनुमाई कर रहा है, इमरान ने कहा। और फिर चंद लम्हों बाद ही वो अपने सर पर मौजूद इस दहाने में पहुंच गए, लेकिन यहाँ कोई रास्ता ऊपर ना जाता था, बल्कि ये एक काफ़ी बड़ा गार था जिसमें एक तरफ उकाब का घोंसला भी मौजूद था जिसमें चंद अंडे पड़े फासले से साफ दिखाई दे रहे थे। इमरान साहिब, बारह बजने वाले हैं, सफदर ने परेशान से लहजे में कहा। हाँ, मुझे मालूम है, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। और इस लम्हे जब वो एक दीवार के करीब पहुंचा जो अपनी साख्त के लिहाज से दूसरी दीवारों की निस्बत काफ़ी पतली दिखाई दे रही थी, तो उसके कानों में किसी बच्चे के ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ें सुनाई दीं। उसने गौर किया तो इस दीवार के दरमियान सबसे नीचे एक छोटे से सुराख पर उसकी नज़रें पड़ीं। ये आवाज़ें इस सुराख से सुनाई दे रही थीं। इमरान ने ज़मीन पर लेटकर सुराख से आंखें लगाएं तो वो बेइख्तियार उछल पड़ा, क्योंकि दूसरी तरफ उसने गहरे सियाह रंग के एक आदमी को अलती पालती मारे बैठा देखा, जिसने एक हाथ में सियाह रंग का बड़ा सा खंजर उठाया हुआ था और जिसके सामने एक मासूम बच्चा पड़ा बुरी तरह रो रहा था। लेकिन इस आदमी के चेहरे पर सफाकी और बर्बरियत के तासुरात नुमायां थे और यूं लग रहा था जैसे पलक झपकने में वो इस खंजर से इस बच्चे को हलाक कर देगा। इमरान फौरन समझ गया ये वही गार है जिसमें राज काला कोई जाप कर रहा है और ये सियाह रंगत वाला आदमी ही राज काला है और ये इस बच्चे का ताज़ा खून पीकर किसी शैतानी ताकत को काबू में करने के लिए ये भयानक खेल खेल रहा है। उसने फुर्ती से जेब से मशीन पिस्टल निकाला और फिर उसने अपना सर उठाकर मशीन पिस्टल की नाल इस सुराख पर रखी और इसे अब दूसरी तरफ कुछ नज़र ना आ रहा था। और ये भी हो सकता था कि गोली बिल्कुल सीधी इस रोते हुए बच्चे को लग जाए, लेकिन इसे अल्लाह ताला की रहमत पर पूरा भरोसा था। उसने मशीन पिस्टल की नाल को थोड़ा सा ऊपर उठाया और फिर ट्रिगर दबा दिया। दूसरे लम्हे धमाका हुआ और इमरान ने तेज़ी से हाथ हटाकर अपनी आंख एक बार फिर सुराख पर जमा दी। उसने देखा कि राज काला हाथ झटक रहा है, जबकि मासूम बच्चा वैसे ही हाथ मार कर रो रहा था। ये ये क्या हुआ है? ये क्या हुआ है? अचानक राज काला की चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी। मेरा जाप, मेरा जाप, प्रिकाला, प्रिकाला। चंद लम्हों बाद एक बार फिर राज काला की चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी तो इमरान ने देखा कि खंजर का टूटा हुआ बड़ा सा हिस्सा वो उठा रहा था और उसके चेहरे पर वहशत नाच रही थी। इमरान समझ गया कि वो अब खंजर के इस टुकड़े से बच्चे का गला काट कर उसका खून पीकर अपना जाप पूरा करेगा।
चुनांचे इमरान ने सर हटाया और मशीन पिस्टल की नाल एक बार फिर सुराख पर रखकर इसने इसे तेज़ी से एडजस्ट किया और फिर ट्रिगर दबा दिया। एक बार फिर धमाका हुआ और बच्चे के रोने और राज काला की चीख सुनाई दी। इमरान ने मशीन पिस्टल हटाकर तीसरी बार आंख सुराख पर लगाई तो वो बेइख्तियार चौंक पड़ा। उसने राज काला को दहशत भरे अंदाज में बच्चे के गिले पर झुकते हुए देखा तो उसने तेज़ी से मशीन पिस्टल सुराख पर रखकर ट्रिगर दबा दिया। तड़तड़ाहट की तेज़ आवाज़ों के साथ ही रोते हुए बच्चे के गिले पर झुका हुआ राज काला चीखता हुआ उलट कर पीछे जा गिरा था। इमरान तेज़ी से उठा और दूसरे लम्हे इसने इस सुराख के ऊपर दीवार को ज़ोर ज़ोर से लातें मारना शुरू कर दी। फिर सफदर और कैप्टन शकील भी इसके साथ शामिल हो गए और उसके साथ ही ज़ोरदार गुड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी और दीवार का काफ़ी बड़ा हिस्सा टूट कर नीचे फर्श पर गिर गया। अब दूसरी तरफ का मंजर सबकी नज़रों के सामने था। राज काला एक बार फिर उठकर बैठ चुका था। इसके बाजू से खून बह रहा था लेकिन उसकी आंखों में वहशत नाच रही थी। उसका चेहरा देखकर यूं महसूस होता था जैसे वो किसी पागल का चेहरा हो। वो एक बार फिर वहशत भरे अंदाज में चीखता हुआ अपने सामने पड़े रोते हुए बच्चे पर झक गया। इसके बड़े बड़े दांत बाहर निकल आए थे, लेकिन इससे पहले कि इसके दांत बच्चे के गिले में पैवस्त होते सफदर ने बिजली की सी तेजी से बच्चे को उठा लिया। मुझे दो, मुझे दो, मेरा जाप, इन सब को फना कर दो। राज काला ने उठने की कोशिश करते हुए चीख कर कहा और उसके साथ ही गार से ऐसी आवाज़ें सुनाई दें जैसे पहाड़ी पर कोई खौफनाक तूफान टूट पड़ा हो, लेकिन इससे पहले कि कोई तूफान वाकई टूटता इमरान ने कोट की अंदरूनी जेब से गैस पिस्टल निकाला और दोनों हाथ हवा में उठाकर चीख चीख कर कोई अजीब सी जबान में मंत्र पढ़ते हुए राज काला के सामने फर्श पर फायर कर दिया। चटाख की आवाज़ के साथ ही सफ़ेद रंग का धुआं तेज़ी से फैलना शुरू हो गया, जबकि इमरान और उसके साथियों ने सांस रोक लिए। अलबत्ता बच्चा इसी तरह रो रहा था। सफदर धुएं से बचने के लिए बच्चे को लेकर पहले गार की तरफ चला गया, लेकिन बच्चा यकलख्त खामोश हो गया था और सफदर ने यह देखकर बेइख्तियार होंठ भींच लिए कि बच्चा बेहोश हो चुका था। राज काला धुएं में छपकर एक धमाके से पुश्त के बिल नीचे गिरा था। इमरान ने तेज़ी से झककर अपने फुल बूट का तस्मा खोला और फिर इसने ये तस्मा फर्श पर पड़े हुए राज काला के मुंह में डालकर अकब से किसकर गांठ लगा दी। गार के बाहर इसी तरह तूफानी आवाज़ें मुसलसल आ रही थीं और पूरा गार इस तरह हल रहा था जैसे अभी पूरी पहाड़ी किसी खौफनाक जलजले की जद में आकर टूट फूट कर सैकड़ों फुट गहराई में जा गिरेगी। लेकिन जैसे ही इमरान ने तस्मा राज काला के मुंह में डालकर उसे बांधा, यकलख्त आवाज़ में इस तरह गायब हो गईं जैसे कभी सुनाई ही ना दी हों। हर तरफ खामोशी तारी हो गई। इमरान ने अपने साथियों को इशारा किया और फिर वो तीनों टूटी हुई जगह से गुजरकर पहले वाले गार में चले गए और फिर उसके बैरूनी दहाने की तरफ बढ़ते चले गए जहां से उकाब को देखकर वो इस दहाने में दाखिल हुए थे। दहाने के करीब पहुंचकर इमरान ने ज़ोर ज़ोर से सांस लेना शुरू कर दिया क्योंकि यहाँ ताज़ा हुआ मौजूद थी।
सफदर ने भी बच्चे को बेहोश हो जाने पर इस गार में ही एक कोने में फर्श पर लिटा दिया था। आपने उसे बेहोश क्यों किया? इसे गोली मार देनी चाहिए थी। सफदर ने कहा, अभी इससे कलयुग के बारे में मालूमात हासिल करनी है, वरना हमारा पूरा मिशन नाकाम हो जाएगा, क्योंकि राज काला जैसे अफराद की काफिरस्तान में कोई कमी नहीं है। हमारे जाने के बाद दस राज काले सामने आ जाते, इसलिए काले जादू का असर तवील अरसा के लिए ख़त्म करने के लिए कलयुग की तबाही ज़रूरी है। इमरान ने जवाब दिया, अब उसे होश कैसे लाया जाएगा और ये मासूम बच्चा, उसका हम क्या करेंगे? सफदर ने कहा, इस गैस का तोड़ पानी है और पानी यहाँ मौजूद नहीं है, इसलिए हमें अब इस राज काला को उठाकर इस गार से बाहर मौजूद चश्मे पर ले जाना होगा। साथ ही इस बच्चे को भी, और फिर ये राज काला ही बताएगा कि ये बच्चा उसने कहाँ से उठवाया है। इमरान ने कहा, लेकिन यहाँ से बाहर ले जाने के बाद इसकी शैतानी ताकतें तो उसे बचाने की कोशिश करेंगी। कैप्टन शकील ने कहा, कोशिशें तो हो रही थीं और हो सकता था कि वो हमारे सामने इसे उठाकर ले जाती और हम देखते रह जाते, क्योंकि राज काला कोई मंत्र वगैरह पढ़ ही इसलिए रहा था और इसे रोकने के लिए मुझे गैस फायर करना पड़ी। और अब जब जोसेफ का नुस्खा इस्तेमाल कर दिया गया है, यानी इसके मुंह में तस्मा डाल दिया गया है, और शैतानी ताकतों के आमिल के मुंह में अगर काला तस्मा डाल दिया जाए तो वो कतई बेबस हो जाता है। वो किसी ताकत को ना तलब कर सकता है और ना ही कोई शैतानी ताकत इस वक्त तक उसकी मदद कर सकती है जब तक कि तस्मा इसके मुंह से निकल ना जाए। तुमने महसूस नहीं किया कि जैसे ही तस्मा उसके मुंह में डाला गया बाहर मौजूद तूफानी शोर यकलख्त ख़त्म हो गया था? इमरान ने कहा तो सफदर और कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिला दिए। पहाड़ों के दरमियान एक वीरान और खंडर नुमा महल मौजूद था जो जंगली जानवरों की गंदगी से भरा हुआ था। इस खंडर नुमा महल में इंतहाई तेज़ बो हर तरफ फैली हुई थी। महल पर उदासी और वीरानी इस हद तक छाई हुई थी कि उसे देखकर दिल बैठने लग जाता था। ये चौरास महल कहलाता था और पूरी दुनिया में इसे काले जादू का मरकज़ कहा जाता था और ये भी कहा जाता था कि इस महल की हिफाजत बेशुमार गंदी शैतानी रूहें करती रहती हैं और कोई भूला भटका इंसान अगर गलती से इस महल में दाखिल हो जाए तो इसका गोश्त और खून भी गंदी शैतानी ताकतें खा पी जाती हैं, जबकि इसका ढांचा महल में पड़ा नजर आता था और ऐसे बेशुमार इंसानी ढांचे इस महल में पड़े नजर आ रहे थे।
Like, comment, share, press the bell icon.